दोस्तों महा भारत काल से चला आ रहा ये मंदिर माता करेडी देवी माता जो यहां इस्थित है तराना से 20 से 25 किलो मेटर दूर कहा जाता है अंगराज कन की कुल देवी है माता करेडी देवी और यहां पे ही इस्थित है अंगराज कन महा भारत काली न्युग में थे जो रोज यहां माता जी के दर्शन के लिए भी यहां आया करते थे जैहू करेडी देवी मातेश्वरी की सब को स्वस्त रखे सब को अच्छा रखे सब को निरोग रखे खुश रखे हलो दोस्तों मैं हूँ अच्छे अंच्छिला की तराना तेसिल में करेडी माता की तरफ जा रहा हूँ यह बहुत एंटेरियर में है देखो रस्ते के कैसे लड़ रहे हैं बुरी तरह से लड़ रहे हैं सामने कार और यह क्रॉस करते हुए हम निकल रहे हैं और यह बहुत ज़ादा बुलना चाहिए एंटेरियर में है रस्ता बहुत छोटा और सक्रा है और ज़्यादा आवादी नहीं है कम आवादी है पिछले 15 मिनिट से हम लोग चब रहे हैं में तराना से यह पड़ता है करीब 22-24 किलोमेटर और यह देखिए हैं आम के प्रेश शांदार और महार का जो एट्मोस्फियर बहुत क्लाइमी क्लाइम बलना चाहिए क्लावडी हो रहा है बादल का मोसमें बिजली करग जो ही है पानी आ सकता है चारो करब जो है मोसम बिल्कुल सुआना हो गया है और शायद हम लोग बहुत लेट निकले है इतनी लेट हमें नहीं निकलना चाहिए था पहले ही निकल जाना था अब चलो निकल गए है तो आप दर्शन करकी आएंगे आप लोग देख सकते हैं रस्ते पर यह लकडिया यह किसी ने डाला नहीं है यह हुआ से उड़के आई यह रोट की अबर रस्ता बहुत सक्रा है और गड़ा बहुत बुला है राइट साइड में बाहर बिजली चमग रही है और हमारे पीछे भी आप और यह भाई ट्राफिक रोट्राफिक जो है यह है ट्राफिक पुलीस देखिये ट्राफिक की लाई भिजली जोरसे कड़़ी ये ट्राफिक पुलीस ट्राफिक को रोपते हुए काले काले आई ये आई बिन को नगड़ो आप ऐसी दबाना मत सही है ये नहीं आज़े है बारिश की संभावना बहुत जादा लग रही है क्योंकि बिजली बहुत चमक रही है और रस्ते पे लकड़ियां टूटी हुई पड़ी है प्रेड़ों के गड़े बहुत है देखते हैं कब तक पहुचते हैं हवा लगता है यहाँ पे सादा गहंटा पहले बहुत तेज आंधी और हवा चली आंधी बरी हवा चली क्योंकि पूरे रोड पे पत्ते और लगड़ियां गिरी हुए प्रेड़ के निचे तो गायब दिखरी यह एक नदी आई है जो सुख गई है पूरी तरह से रस्ते पर और आप लोग देख सकते हैं उट किदर चलना है यह चारो तरफ इस तरह पूरी तरह आपको दिख रहे होंगे उट के बच्चे भी दिख रहे होंगे और यह में रोड से हम नीचे उत्रहे हैं सड़क पे कच्छी सड़क पे और यह देखें रोड का यह धी वह चारो तरह पर हमारे में। साइड में उट भी तरह एंफ। ईरक वह आ किया बाद यह देखियो कि दो ह। टने में कि यह देखें अवोट का लगत हम गई है क्योंदे Arc राजस्थानी लोग काफी है यहाँ पर राजस्थानी लोग है जो जान संख्या देखके ऐसा लगगा है कि यहाँ बहुत सारे लोग रफने राजस्थानी वह दो रेक्ती दिख रहा है सामने देखिए अब भाई पूरे रोड पे ऊटी ऊट है गजब यह देखो वाई यह बेबी केमल यह देखिए चोटा सा बेबी केमल यह चोटा सा बेबी केमल इधर भी देखिए इस नाम काखा जे पालते हैं इनके बच्चे वग्रा देखिए अपर बच्चे जाता दिख रहा है मुझे तो यह दौडता हुआ जारा है वह आच्छा द्रिश्चता वास सारे लोग हमारी टीम पूरी बेटी हुए है गाड़ी में अब आगे जाते हैं बाई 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 की तरह कड़ते हैं रोड कुछ ज़्यादा खास नहीं है गड़े ज़्यादा है हवा बहुत तेज चल रही है लेफ्ट साइड में पहार जैसा जो है हिली टाइप का लूट है और राइट साइड में पुरा खुला हुआ है पहारी काफी दूर है और राइट साइड का ग्रिश है कुछ जादा अच्छा है देखने में अब देखिए फिर ये रोड पे गड़्टा आगया फिर आगे बढ़ रहे हैं और हमारे पीछे अभी भी वो कार खे है शायद वो भी वही जा रहे होंगे करेडी माता जी जा हम माता जी का विक्राल रूप देखेंगे रौद्र रूप माता जी का है वहाँ और आप सब्कों में दर्शन कराओंगा माता जी का रौद्र रूप वहाँ जो है मुर्गे बक्रे सभी मन्नत के तोर पे बली चड़ाई जाती है मनोगामना पूर्ण होती है वहाँ पे ये फिर से आया है अब देखिए आप चारों तरब जो है खेत और जंगल देख रहे हैं चारों तरब और शेत्र तो पुरा पहाड़ी ही है कि लिए कभी डलान आ रहा है तो कभी चड़ाऊ आ रहा है पुरा पहाड़ी लागा है और पैदावार थोड़ी कम होनी चाहिए आप कईके लिए पत्रीली जमीन दिख रही है अधर यह बिजली चमकी राइट साइड में राइट साइड से तो भाई मोसा में साथ बहाना और भया भाई दिख रहा है कि कभी भी बारिश हो जाएका कि लिए उधर तो बारिश हो रही है राइट साइड में बारिश हो रही है उधर पहाड़ी के पीछे जो दूर पहाड़ी दिख रही है अगरे करेडी माता जी के मंदिर पूच चुके हैं और गाड़ी से उतरते हुए हम सभी बाहर का दृष्या आपको मैं दिखाता हूं यह देखिए बाहर का दृष्या और इस तरह से देखिए है ट्रелित भर के आते हैं और दूर से आते हैं ड्रेक्टर ट्राली में लेकिए आप यह पूरा अपना सामान जुन है दूरा मटर बगेरा सब और सब गाउँवाले मैध के खटay होके सब राजी खुशी हसी मजाक के सात में गारी में बैटके आनन करते हुए दर्शन करने आते हैं माता जी के तो ये चारो तरब जो है चलवा है तो वाई साब मंदीर आ चुके हैं देखते हैं मंदीर में प्रवेश्च करेंगे अब आजाएं ये हैं ये हैं मंदीर ये ये हैं मंदीर का प्रारंब यहां नारियल बगरा लेना एक नारियल दो तभाई प्रशादी ले रहा है हांसे कितने बैसे बड़ा प्रशादी ले रहा है हांसे करेडी देवी माता जी का मंदीर वो देखे सामने फ्रेंट में है और लोग का गाउं के हैं और एक गाउंवाला जो है अभी टेंशन में आ गया था कि मैं वीडियो किस चीज की देख रहा हूं तो दोस्तों मैं अभी माता जी के दर्शन आप लोगों को पराऊंगा देखे प्राचीन शिलालेक यहाँ पर यह है और यह शिलालेक काफी पुराना और प्राचीन दिख रहा है इसमें शेशनाग बना हुआ है और इधर भी यह शिलालेक है जो मैं आपको दिखा रहा हूं यह भी बहुत प्राचीन शिलालेक दिख रहा है इसमें हाती और कुछ लोग दिख रहा है और चलालेक बहुत प्राशीन हो रहा है कि यहां पर पुछ बुलना चीए आवववस्तित जो दिमाग से आवववस्तित लोग पी होते हैं वह भी यहां पर बाइं जाता है वह ठीकों के हां सजाते है तो यहां पर अशिन सक्झी है मताजी के मंदिल में यह भाई हमारे अब यह देखिए आप यहां पे आपको शेश नाग और बोलना चीए बहुत सारे सिर वाले नाग प्राचीन बने हुए मूर्तियां और कलाकृतियां दिखेगी लाइन से यह देखिए यह बहुत प्राचीन दिख रहा है बहुत एंशियन दिख रहा है अब यह दिखाता हूँ अब यह दिखाता हूँ अब माता जी की तस्वीर वगड़ा और सिंदूर वगड़ा बेच रहे हैं इस चलिए तो प्रवेश करते हैं कराडी देवी माता जी की मसंद्र बहुत नहीं वाया है खाल्वकृत्व को भुटार और की यह मता जी की मता जी आपकी सारी मनों कामणाप मुर्ण करें सारे दुख दर्ग समाप Queers सब को शांति खुशिमne गी सब सब का कल्यान कर तेकिए मैं आपको यहां जो पाचीन नंगिरों की जो लग कला के उक्टिया और मिर्गिया हैं अब आपको बिखा रहा हूँ यह दिखे यह बहुत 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 पाचीन है आप तो जो आपको जो पीजन को नहीं में लेगी इस तरह जो इसक्राद की तेरा इस्ट्रक्चर अपन नहीं सब्सक्राइब आपके दिल्टी भी मेट से हैं तो यहां देखे बाउजी जाते हैं तो यहां देखे बाउजी जाते हैं जाते हैं यहां सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब इसमें बहुत सारी जो है इसके खुंबे हैं मंदिर के मैं आपसे इनके बताता हूं कितने हैं एक वोटिंग चार पांच शे साथ आप आप नो दस ग्यरा बारा तेरा चुदा पंदरा सोला सफराटा इनिस इस इतिस बारे इस तेजिस पत्थिस अजिस शिलाले के बना भुना चाहिए हैं इसके बाद में हम जाते हैं अंदर यह है वार और यह है विशाल कराड़ी देवी माता जे की जाए है शेलिए है अंदर भवेश करते हैं कराड़ी देवी माता जे के दर्शन कीजिए और अपनी मनोकामना प्रूँ करें जो भी आपकी इच्छा हो मनोकामना हो माता जी से मांग लें आपकी सारी दुख तकलीफे सब समाप्त होईगी माता जी के आखे आप लोग सारे माता जेकिए और अपनी सारी तकलीफे जो है हर लेने की प्रात्ना कीजिए जै बोलो कराड़ी देवी माते शोरी की जै देखे बहुत प्राजिन है यहां की जो गलाचिन है यहां की जो तरह की मूरतियां देखते ही समझ में आता है कि ये बहुत फेंशेंट है और आदी काल से ये मोर्ती यहां पर जो है मंदिर स्तावित और मातेश्वरी यहां दिराजमान है तो एक अलोग के एक शांती और एक शक्ती का अनुभाव आप यहां पर आके कर सकते हैं जैश्री मातेश्वरी सबकी रक्षा करें सबका दुखरो माते जैश्री करारी देवी मातेश्वरी जैश्री मातेश्वरी पंडी जी चर्णा अमरित दीज़े चलो सारे लोग चर्णा अमरित ले लो और आप लोगो को और मैं पास में से माताजी के मुख का दर्शन करवाता हूँ जो भी आपकी मनों कामना है आप मांग सकते हैं और अपनी जो भी आपकी तकलीफ को आप अपनी तकलीफ के लिए मन्यत रख सकते हैं आपकी तकलीफ जरूर जोर होगी शेश्री मातेश्री छोड़ से तकलीफ के तकलीफ अजले सकते हैं अञर सकते हमे पार कि killing it कि मिश्वी पिट दिखा के मंदिर के परिश्ण से मादा जी को खबी भी परीट दिखा के ना है तुस्य हमेशा भगवान के मुख को देखते हुए ही बाहर निखलो जे कराडी देवी मातेश्वरी कीचे है तो दोस्तों हवा बहुत तीज चल रही है है तो पर एक तीज वाशन दो सकता है ना पर पानी भी गिरें अबेदे की एक नया शादी का जोड़ा यहां पर आयो है माता जी के दर्शन नए जिमन के शोड़ा है नया चोड़ा आया है माता जी के दर्शन तरह से माता जी का यहां पर एक अद्वुत रूप है और एक शक्ति है और उस शक्ति के आगे सारे लेगेटिव एनेचरी एनर्जी खत्म हो जाते हैं कि देखो छोटी सी कोड़िया आहां पर माता जी की जो प्रशादी नार्याल दोड़ रही है और वहां से प्रशाद निकाल के फिर्वदित्ती है आए जय मता जी बूलो जय मता जी बूलो जय मता जी हो अब बहुत तेज चलते हैं आपे हो जादा देज बुह बहुत जादा थे जो देखो इंगा अब वहां से लाना पड़ेगा तो दोस्तों अगर आपको डिवोशनल वीडियो इस तरह की भारतिय संस्कृती की जो बोलना चे छुपी वी संस्कृती है गाओं में काफी रहती है जो हाइलाइट नहीं हो पाती मैं आपको दिखाने की पुशिश करता हूँ अगर वीडियो पसंद आए माता जी की दर्शन के बाद अगर आपकी कुछ मनों कामना पूर्ण हो मेरे वीडियो जरूर लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा फॉलो कीजिएगा सबसे ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि हर एक व्यक्ति को हमारे देश की संस्कृति से जुड़ी हुई हर मंदिर हर देवता हर भगवान के बारे में जानकारी मिले सारे लोग हमारी संस्कृति के बारे में जाने और इसकी विविद्धता और प्राचिनता के बारे में ज जरूर शेर किजेगा वीडियो और यहां से हम लोग मंदिर के ऊपर जाते हैं ओपर भी मंदिर जाने का रस्ता है यहां भी जाने का रस्ता है और इसके अंदर भी मंदिर है, लोग जो है यहां पे यहां शिव मंदिर है, बहुत गजब की, और यहां पे लाइट नहीं है, अंदेरा है, और आप जाके किसी ने लाइट चालू किया है पेछे से, देखिए भाईयों यह बहुत अधुत है, जो कराड़ी देवी माता जी का मंदिर है उसके जस्ट ऊपर चलाव चलंगे ऊपर शिव मंदिर है जहां पर शिवली गेवावा बहुत है और नंदी बेटे वोए है तो बहुती अलबत रिश्य बहुती अलोगिक रिश्य जैश्री महाकाल हर हर वहाद अच्छा लगा यह भी दर्शन करके चलिए बाहर निक जल गया है यह बड़ा घजब का द्रिश्य था रहा है छोटा सा रस्ता है मंदिर के टॉप पे और अंदर जाके बहुत बढ़ा हो रहा है और शूलिंग वह जो है वहाँ पेठे हुए है बाबा मांगाल शेशनाद के सामने नंदी बाहराज के शामने बेटे हुए है चले